थी। उखाड़ फेंका हर दुश्मन को जिसने झांसी का अपमान किया।
Hello everyone, welcome to the channel. कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो मैं लेके आई हूँ झांसी की Rani Laxmi Bai का गेटअप, मतलब इनका जो साड़ी पहनाने का तरीका, पगड़ी बांधने का तरीका, हर चीज़ बहुत डिटेल से मैं इसमें बताने जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो सबसे पहले मैंने साड़ी चूज कर लिया है, ये तो सेमी सिल्क साड़ी है और एक सिल्क का दुपट्टा भी लिया है हमने पगड़ी के लिए। तो मैंने अंदर में इनको पजामा पहना दिया है आशू को, आ, क्योंकि आ, वो भी सेम कलर का है, साड़ी के कलर का है, तो नीचे से यदि थोड़ा बहुत दिख भी जाए तो कोई दिक्कत ना हो। और ब्लाउज को अच्छे से पिन से हमने सेट कर दिया है, क्योंकि ऑब्वियसली हमारे साइज़ की तो इनको आएगी नहीं, बट बहुत ज़्यादा ढीली नहीं थी तो उसको हमने पिन से अच्छे से सेटअप कर लिया। अब जो साड़ी लेना है ना, साड़ी से पीछे की तरफ से दो मीटर हम लोग उसको फोल्ड करेंगे, क्योंकि साड़ी लंबी होती है और हमें धोती स्टाइल में पहनानी होती है, तो हमें इतनी लंबी साड़ी की ज़रूरत नहीं होती है। और इस गेटअप के लिए ना बॉर्डर वाली साड़ी हो और सिल्क टाइप में हो तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है देखने में। तो कोशिश करें कि इस टाइप का प्रिंटेड साड़ी ना ना ले, थोड़ा प्लेन हो और उसके बॉर्डर हो तो वो ज़्यादा सही लगते हैं। तो पीछे से दो मीटर जैसा साड़ी को फोल्ड करेंगे, यानी डबल करेंगे और पिन लगा लेंगे। उसके बाद जो बच्चे की हाइट होगी ना, उसके अकॉर्डिंग ऊपर से हम साड़ी को फोल्ड कर लेंगे, ताकि नीचे यदि आप पूरे साड़ी को फोल्ड करेंगे तो वो धोती जो है, जब धोती नीचे से चुन्नट उसकी बनेगी तो वो ज़मीन में सटेगी। तो जो हाइट है ना उससे थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि लगभग एक बित्ता जैसा ज़्यादा हम लंबा रखेंगे और उस ऊपर से मोड़ के उसको, और फिर यहाँ पे एक गांठ लगा देंगे। पिन वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, छोटा सा गांठ लगा देंगे, क्योंकि ये बिल्कुल भी पता नहीं चलता है। लेकिन यदि आपको ऐसा लगे कि वो गांठ खुल जाएगा या फिर बच्चों को स्कूल जाना है इसी गेटअप में, तो आप डबल सिक्योर के लिए आप इसमें पिन भी लगा दें। बट ये जब आंसू कर रही थी तो ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, ये लास्ट ईयर का वीडियो है फ्रेंड, जो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई थी, इसलिए आज मैं इसको शेयर कर रही हूँ। और आंसू देखिए कितनी छोटी थी एक साल पहले। तो अभी जैसे पंद्रह अगस्त आने वाला है तो ऐसे टाइम पे बहुत सारे पेरेंट्स को ज़रूरत होती है ऐसे वीडियोज़ के, तो मैंने सोचा कि मैं शेयर कर दूँ। अब जो साड़ी हमने बांधा था बीच से और जो फोल्ड किया हुआ पार्ट था ना, उसको पैरों के नीचे से पीछे की तरफ करेंगे और प्लेट्स बना लेंगे इस तरह से। मतलब जो साड़ी का बॉर्डर था ना, तो बॉर्डर से प्लेट्स बनाते आएंगे दूसरे बॉर्डर तक, और उसको इस तरह से बहुत फिनिशिंग के साथ हम लोग बॉर्डर को एक जगह इकट्ठा करेंगे। जैसे प्लेट्स के लिए बॉर्डर बनाते हैं ना, सेम वैसे बॉर्डर बनाएंगे और पीछे टक कर देंगे। ध्यान रखेंगे नीचे बहुत ज़्यादा ज़मीन से सटता हुआ नहीं करेंगे। आप चाहें तो वहाँ पे भी पिन अप करके उसको सेट कर सकते हैं। फिर आंचल का जो पार्ट था उसको भी हम लोग नीचे से क्रॉस करेंगे इस तरह से, पैरों के नीचे से पार करने के बाद इसके भी हम लोग प्लेट्स लगा लेंगे और इसको अब ऊपर यानी कि कंधे के ऊपर इसको स्टक करना है आंचल के जैसा। तो ये देखिए धोती के जैसे अपने आप बन जाती है, बहुत ही ईजी है। बस साड़ी को ध्यान रखना है कि यदि बड़े बच्चों को पहना रहे हैं तो थोड़ा कम फोल्ड करें, उनके बॉडी के हिसाब से। हमने दो मीटर जैसा पीछे से फोल्ड किया था क्योंकि हमें थोड़ी छोटी चाहिए थी, साड़ी को छोटी करनी थी। और फिर इस तरह से आंचल को भी प्लेट्स बना के और फिर हम लोग कंधे के ऊपर स्टक करेंगे। बस ध्यान रखेंगे कि जब हम लोग कंधे के ऊपर स्टक करेंगे ना तो जो साड़ी पीछे से आई है उसको बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, यानी कि यहाँ से जो हाथ के बगल से गई एकदम स्टक पूरा टाइट करते हुए नहीं ले जाना है ऊपर की तरफ, पीछे की तरफ थोड़ा सा यहाँ पे खाली रहेगा, ढीला रहेगा। ये देखिए ये जो पीछे का है ना इस तरह से रहेगा, उसको पूरा सटाना नहीं है। वो उसको यदि आप खींच दोगे ना तो नीचे की जो चुन्नट बनी है, धोती बनी है नीचे एंकल के पास, वो ऊपर की तरफ चढ़ जाएगी। और फिर आंचल को इस तरह से पकड़ते हुए कमर में अच्छे से इस तरह से बांध लेंगे। तो बांधने का जगह नहीं है तो इसलिए इस तरह से पकड़ के हम लोग पिनअप कर देंगे, थोड़ा सा पीछे ले जाके ब्लाउज के ऊपर। तो बहुत ही इजी मेथड है फ्रेंड्स, फटाफट बच्चे पहन लेते हैं और बहुत ही इजी होता है कैरी करना इस गेटअप को। और जो गर्ल्स होती हैं अधिकतर उनको झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का गेटअप करना बहुत पसंद होता है। स्लोगन भी, तो इस वीडियो में ना आशु ने स्लोगन भी बोला है, performance दिया है जैसे क्लास में वैसा आपको बताएगी और कैसा स्लोगन बोला है ये भी आप ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए लास्ट तक। तो ये देखिए यहाँ पे साड़ी बिल्कुल तैयार है, ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है आशु इतना में, और पगड़ी बांधने के बाद तो बहुत ही प्यारी लगती है। तो साड़ी बिल्कुल परफेक्ट है नीचे से लेकर ऊपर तक। आपको यदि पीछे लगे कि जो हमने प्लेट्स बना के डाला है कमर के पास वो यदि ढीला है तो वहाँ पे एक पिन लगा दें ताकि बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो वो निकले नहीं। अब आशु की बारी आ गई है मेकअप की। तो ज़्यादा मेकअप पता है कि बच्चों को नहीं करनी चाहिए, अच्छी नहीं होती है इनके लिए, बट ऐसे समय पे थोड़ा करना पड़ता है गेटअप के अकॉर्डिंग। तो थोड़ा सा हमने फाउंडेशन लगाया, फाउंडेशन नहीं लगाया था, बीबी क्रीम लगाया था, पाउडर लगाया, लिपस्टिक, काजल और बस यही जो बेसिक चीज़ें हैं ना, ताकि थोड़ा सा फेस भी हाईलाइट हो कैमरे के सामने, क्योंकि ऑनलाइन इनको performance देना था। और जो जहाँ लक्ष्मीबाई का जो यहाँ पे टीका होता है चांद वाला, वो हमने काजल से बनाया और उसके ऊपर से थोड़ा सा पाउडर जरूर लगा दें ताकि वो फैले नहीं। चूड़ियाँ पहना दिए, चूड़ी पहन के आशु बहुत खुश हो गई है। और चूँकि ये मराठी लुक है तो मराठी में अक्सर इस तरह के जो नेकलेस होता है ना वो ज़रूर पहनती हैं। तो मेरे पास बाई चांस था, आपके पास ना हो तो ये मोती के कोई भी इस तरह का माला होता है ना, ज़्यादा हैवी ना पहना है क्योंकि फिर बच्चे ना कैरी नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनको performance देना होता है। तो इस तरह से पहना दिया। बालों को अच्छे से स्टक कर देंगे क्योंकि हमने पगड़ी पहनानी है तो बाल आगे निकले नहीं होने चाहिए, आगे के बाल पूरी तरह से बांध ले। तो पहले हमने दुपट्टा लिया था सिल्क का पगड़ी के लिए, बट वो क्या हो रहा था ना, बहुत ज़्यादा स्लिप हो रहा था, तो ये ध्यान रखिएगा कि सिल्क का दुपट्टा ना ले क्योंकि वो टाइट नहीं हो पाता है। फिर हमने यहाँ पे लिया है शिफॉन का दुपट्टा जो कि ईजिली टाइट हो जा रहा था बांधने से। तो दुपट्टा को दो बित्ता जैसा फोल्ड करेंगे क्योंकि दुपट्टा भी लंबा है, और फोल्ड किए हुए पार्ट को हम लोग इस तरह से राइट साइड में हमने लगाया, अपने हाथ के राइट साइड में लगाया और फिर दुपट्टे को पीछे से घुमाते हुए उसके अंदर से ले आएंगे, मतलब एक गांठ बांधना है सिंपली, ज़्यादा। तो यहाँ देखिए पगड़ी भी आंसू की बन गई है बहुत ही ईजी तरीके से। कोई भी काम को फिनिशिंग से करेंगे, मतलब साड़ी वगैरह अच्छे दिखने में अच्छा लगना चाहिए। और ये देखिए आंसू बिल्कुल रेडी है और बस यहाँ पे बेबी को लगाना बाकी है, तो बेबी को हम लोग पीछे तरफ से लगाएंगे। आ, तो ये देखिए आंसू ने अपने डॉल को ले लिया है यहाँ पे और इसको हमने यहाँ पे एक लेस था जो साड़ी कपड़ों में लगाते हैं किनारे में लेस, वो लेस पड़ा हुआ था, वो साड़ी से मैच हो रहा था तो बिल्कुल अलग से नहीं दिखेगा, तो उसको लेके हमने पिनअप कर दिया है। तो इस तरह से बेबी भी वहाँ पे अच्छे से फिट हो गई है। तो ये आंसू बिल्कुल तैयार है अब अपने performance के लिए, बहुत ही प्यारी लग रही थी। तो अब आंसू देखिए क्या बोलती है, आंसू के सुनिए कि वो।
तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना मत भूलना। तब तक के लिए bye bye, thank you.
तो ये देखिए आंसू बिल्कुल रेडी है और ये कैसी लग रही है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आगे इसका performance सुनिए कि इसने बोला कैसे है, झांसी की रानी के बारे में क्या बताया है, वो आगे सुनिए।
Respected teachers and my dear friends, I'm Sharma and I study in second F. Today I'm playing the role of Jhansi की Rani Laxmi Bai. चमक उठे सन सत्तावन में वो तलवार पुरानी थी, बुंदेलों हर गोरों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। उखाड़ फेंका हर दुश्मन को जिसने झांसी का अपमान किया, मर्दानी की बड़ी भाषा बनकर मैंने आजादी का पैगाम दिया। हर हर महादेव। Thank you.